Today we are going to discuss about balance sheet. So balance sheet assets और लाइबिलिटीज़ का एक स्टेटमेंट होता है जिसकी हेल्प से बैंक डिसाइड करता है कि उसे कंपनी को लोन देना है या नहीं। Okay so it is the statement of assets and liabilities of the firm has on the particular date. अब ये बैलेंस शीट दो तरह से बनाते हैं हम, एक होता है हॉरिजॉन्टल जिसे हम टी शेप बोलते हैं, और एक होता है वर्टिकल। हॉरिजॉन्टल में हम इस तरह टेबल बनाते हैं और वर्टिकल में पहले लाइबिलिटीज़ लिखी होती है, उसके नीचे लिखा होता है assets. So horizontal partnership balance sheet के केस में होता है और वर्टिकल होता है कंपनी के केस में। और इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है asset is equal to liabilities plus equity. So asset क्या होता है, जितनी भी संपत्ति किसी भी कंपनी के पास है उसका जितनी वेल्थ है, चाहे वो फिक्स्ड हो या वेरिएबल हो, लाइक उसकी बिल्डिंग क्या है, उसके बैंक में कितना कैश पड़ा हुआ है, उसके पास कितने स्टॉक हैं, ये सब असेट में आ जाते हैं। और लाइबिलिटीज़ उसने कितनी बोरोइंग्स की हैं, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स हैं या शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स हैं, या फिर, या फिर उसने किसी मशीनरी खरीदी है तो उस पर ई एम आई लग रहा है, तो ये सब लाइबिलिटीज़ में आ जाती है। ओके, सो अब हम देखते हैं कि हम बैलेंस शीट को कैसे प्रिपेयर्ड करते हैं। सो बैलेंस शीट को प्रिपेयर्ड करने के लिए हम सबसे पहले लाइन में लिखते हैं particular and then note current year last year, यानी कि हम इसमें दो सालों का कंपैरिजन करते हैं कि लास्ट ईयर कैसा परफॉर्म किया कंपनी ने और इस ईयर कैसा परफॉर्म किया, तो उसको हम कंपेयर करते हैं। तो सबसे पहले हम लिखते हैं इक्विटी एंड लायबिलिटीज़। जो ये इक्विटी या कैपिटल टर्म है ये अभी रिसेंट में ही जोड़ा गया है, वरना पहले केवल लायबिलिटीज़ ही दी जाती थी बैलेंस शीट में। ओके, तो सबसे पहले आता है इक्विटी एंड लायबिलिटीज़ में, इक्विटी में आता है सबसे पहले शेयर होल्डर फंड। तो कि जो शेयर होल्डर है उतने शेयर्स को खरीदने के लिए कितना फंड लगाया है, ये होता है शेयर होल्डर फंड। फिर इसमें आते हैं शेयर कैपिटल। अब ये नोट का मतलब है कि number one, share capital note number one में है, यानी कि जब हम नोट नंबर वन में जाएँगे तो हमें शेयर कैपिटल की पूरी डिटेल मिलेगी। ऐसी रिजर्व एंड सरप्लस, यानी कि कंपनी के पास कितना रिजर्व है और कितना उसे प्रॉफिट हुआ है, ये नोट नंबर टू में। ऐसी money received against share warrant, ये थ्री में, यानी कि जो शेयर वारंट एक केस होता है जिसमें जो, अ, शेयर होल्डर्स होते हैं वो अपने शेयर वारंट के रूप में रुपयों को लगाते हैं, तो उसे हम बोलते हैं money received against share warrant. तो ये होता है नोट थ्री में। ओके, सो अब हम देखते हैं share application money pending allotment, यानी कि जो शेयर है जो कि है ना अभी अलॉटमेंट में, यानी कि, अ, किसी कोई नई कंपनी आई, उसने हमने शेयर्स को बेचा, लेकिन है ना, अ, जो शेयर होल्डर है उनने अभी अपने आधे रुपए दिए और आधे रुपए अभी नहीं दिए उन शेयर को खरीदने के लिए, यानी कि वो पेंडिंग में पड़े हुए हैं। जब वो आधे रुपए फिर दे देगा तो फिर वो पेंडिंग से हट जाएँगे, तो इसको हम बोलते हैं share application money pending allotment. Okay, ये सेकंड नंबर पे आता है, पर ये आपके लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट होगा शेयर होल्डर फंड। ओके, फिर आता है नॉन करेंट लाइबिलिटीज़। अब लाइबिलिटीज़ आती है तो होती है नॉन करेंट लाइबिलिटीज़, यानी कि जो पे होती है मोर देन वन ईयर में, तो उनको हम बोलते हैं नॉन करेंट लाइबिलिटीज़। इसमें आ जाती हैं लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, जिन्हें है ना ऐसी उधार लिया जिसको रीपे करने के का जो समय होता है वो मोर देन वन ईयर का होता है। डेप्ट टैक्स लाइबिलिटीज़, डेप्ट टैक्स का मतलब होता है जिसको हमने पोस्टपोन कर दिया, ओके, यानी कि हमें फ्यूचर में उसको पे करना है, इसको हम बोलते हैं डेप्ट टैक्स लाइबिलिटीज़। और other long term liabilities, other long term liabilities जैसे कि आपने कोई मशीनरी खरीदी, किसी भी कंपनी ने कोई मशीनरी खरीदी तो फिर उसको उसने आधे रुपए दे के दिया, फिर आधे की ईएमआई चल रही है, तो उसको हम बोलते हैं other long term liabilities, okay. अब हम देखते हैं करंट लाइबिलिटीज़, ओके। सो ये हो गई हमारी other long term liabilities and then current liabilities. Current liabilities ऐसी होती है जिनको रीपे करने का समय एक साल के अंदर ही रीपे करनी होती है, जिसको हम बोलते हैं short term borrowings, trade payable and other current liabilities, okay. ऐसी लाइबिलिटीज जैसे कोई मशीन है, उसका जो पेमेंट है, उस पर जो खर्चा हुआ है उसका पेमेंट हमें एक साल के अंदर ही करना है, उसको हम बोलेंगे अदर करंट लाइबिलिटीज़। तो ये हो गया। इसमें केवल डिफरेंस क्या था नॉन करेंट लाइबिलिटीज़ और करंट लाइबिलिटीज़ में? नॉन करेंट में आ रहा था डेप्ट टैक्स लाइबिलिटी और इसमें आ गया ट्रेड पेएबल, ओके। ये जो बैलेंस शीट है वो हम किसी कंपनी की डिस्कस कर रहे हैं, इसलिए पहले आपको लाइबिलिटीज़ इक्विटी लिखनी होगी, फिर उसके बाद आपको उसके नीचे ही लिखना है, जस्ट नीचे असेट्स, ओके। तो हमारा जो लाइबिलिटीज़ का और इक्विटी का जो टर्म है वो ख़त्म हो गया है। अब हम डिस्कस करेंगे असेट्स। तो सेकंड नंबर पे आएगा asset note current year and last year का हम कंपेयर करेंगे। तो नॉन करंट असेट, इस ये भी दो तरह के होते हैं, non current and current. Non current asset जो कि मोर देन वन ईयर के लिए होते हैं, इसमें आते हैं फिक्स्ड असेट। फिक्स्ड असेट में जैसे कि कोई भी बिल्डिंग हो गई, जैसे जैसे कोई कंपनी मूव नहीं कर सकती तो बिल्डिंग हो गई, जैसे कि कोई फिक्स मशीन हो गई जिसे मूव नहीं कर सकती, तो इस तरह के फिक्स असेट आ जाते हैं। इसमें आ जाते हैं टेंजिबल असेट जिसे हम छू सकते हैं, सेंस कर सकते हैं। इंटेंजिबल असेट जैसे कि पेटेंट हो गया, किसी भी आइडियाज़ पर पेटेंट ले लिया, कॉपीराइट हो गया, तो ये सब आ जाएंगे इंटेंजिबल असेट। उसकी ऑनेस्टी कैसी है, वो रूल्स फॉलो करता है या नहीं, तो ये इंटेंजिबल असेट में आ जाते हैं। कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस, जैसे कि मान लीजिए कोई कंपनी है वो अपनी बिल्डिंग बना रही है, उसमें दस करोड़ की उसे बिल्डिंग बनानी है, लेकिन उसकी अभी पाँच करोड़ की बनी है और पाँच करोड़ की अभी बाकी है, तो वो पाँच करोड़ की आधी बिल्डिंग में वो अपना काम कर पाएगा क्या? नहीं कर पाएगा। यानी कि उसका जो काम है वो पेंडिंग में है, यानी कि वो प्रोग्रेस में है, तो वो भी उसकी लाइबिलिटीज़ तो हुई ना जो आधी बिल्डिंग बनी है, तो वो हो जाएगी कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस। फिर आता है इंटेंजिबल असेट अंडर डेवलपमेंट, यानी कि कोई कंपनी है वो उसने कोई आइडिया निकाला तो वो उस पर पेटेंट लेना चाहती है, तो फिर वो किसी अभी उसका समय पूरा नहीं हुआ है तो फिर वो अभी वर्क में है, प्रोग्रेस में है, पेटेंट की प्रोसेस अभी पूरी नहीं हुई है, तो वो अंडर डेवलपमेंट में है, ओके। फिर आता है नॉन करेंट इन्वेस्टमेंट, इसमें सेकंड नंबर पे।
पहले तो पहले तो था fixed asset and then non current investment, ऐसी इन्वेस्टमेंट जो कि एक साल से ज़्यादा की हो। फिर आता है डेफर्ड टैक्स असेट, इसका मतलब होता है ऐसे असेट जो कि है ना पोस्टपोन कर दिए गए हैं फ्यूचर में, यानी कि आ, किसी कंपनी ने किसी को लोन दिया, ठीक है, लोन दिया तो फिर वो उसने अपना जो लोन है किसी कारण से उस, जैसे कि एग्रीकल्चर कंपनी होती है तो मान लीजिए कोई फार्मर है उसने क्रॉप ग्रो की, लाइक कोई टोमेटो प्रोसेसिंग कंपनी है तो फार्मर ने ग्रो किए टोमेटो, लेकिन आ, कुछ वेदर कंडीशन फेवरेबल ना होने के कारण पूरे टमाटर ख़राब हो गए, तो फिर जो उसकी उसने जो लोन लिया था उसको वो क्या करेगा, पोस्टपोन कर देगा, यानी कि फ्यूचर के लिए बढ़ा देगी जो कंपनी है। ओके, तो ये होता है डिफर्ड टैक्स असेट। फिर आता है long term loans and advance, ठीक है, जिन्हें एक साल से ज़्यादा में भरना होता है। फिर other non current asset. So अब हम डिस्कस करते हैं करंट असेट, यानी कि ऐसे असेट जो कि एक साल के लिए होते हैं, जैसे कि करंट इन्वेस्टमेंट हो गई, स्टॉक, स्टॉक यानी कि जिसे बेचकर कंपनी पैसा कमाएगी, या कंज्यूमेबल यानी कि जो कंपनी के अंदर यूज हो रहे हैं, जैसे ऑयल हो गया, घीस हो गया, या फिर जो टोमेटो बनाने के लिए जो मशीन्स होती हैं वो हो गई, तो ये हो गया कंज्यूमेबल। फिर आता है trade receivable, cash and bank balance, इसमें कैश, कैश में कितना पैसा है और बैंक में कितना बैलेंस है, ये सब आ जाता है। Short term loan and advance हो गया और अदर करंट असेट। तो ये हमारा कंप्लीट हुआ। हम बैलेंस शीट को कैसे बनाते हैं, तो इसमें दो तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। पहला पूछा जाएगा कि आपको बैलेंस शीट बनानी है इन फुल डिटेल में, तो आपको ये सब लिखना पड़ेगा। लेकिन यदि आपको बोला कि एक ब्रीफ में बना दो बैलेंस शीट, तो आपको जो मेन मेन पॉइंट है वो लिखने हैं। जैसे कि आपने पार्टिकुलर लिखा, उसके नीचे लिखा इक्विटी और लायबिलिटी, तो उसमें आपने लिखा शेयर होल्डर वाला पहला पॉइंट, फिर दूसरा non current liabilities and current liabilities, बस इतना। एंड then आपको असेट्स में पूछा तो उसमें आपको लिखना है नॉन करंट असेट, उसमें लिखना है fixed asset, and then non current investment, and then आपको फिर करंट असेट में लिखा तो आपको एक दो पॉइंट लिख दीजिए, जैसे कि करंट इन्वेस्टमेंट और स्टॉक एंड कंज्यूमेबल। तो आपको ब्रीफ में पूछा जाए तो आपको पूरा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, जो मेन मेन पॉइंट है जो मैंने ब्लैक ब्लैक से हाईलाइट किए हैं आपको वो ही लिखने हैं। ओके, अब हम पढ़ते हैं, अब हम टाइप्स ऑफ लाइबिलिटीज़ कितने टाइप्स की होती हैं वो देखते हैं। तो लाइबिलिटी सबसे पहले क्या होती है, बैंक ने uh, किसी भी कंपनी की कितनी बोरोइंग्स हैं, ठीक है, uh, तो उसको हम बोलते हैं लाइबिलिटीज, यानी कि किसी कंपनी ने कितने लोन लिए हैं उसको हम लाइबिलिटीज़ बोलेंगे। ये दो तरह की होती है, करंट लाइबिलिटीज़ जो कि शॉर्ट टर्म की होती हैं, इसको एक साल के अंदर ही रीपे करना होता है, और जो नॉन करंट लाइबिलिटीज़ होती हैं वो लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ होती हैं जिनको हमें रीपे करना होता है मोर देन वन ईयर में, ठीक है। तो ये हो गई हमारी current liabilities and non current liabilities. अब हम देखते हैं कि असेट क्या होते हैं। ये ऐसे आइटम्स होते हैं जो कि कैश में भी प्रेजेंट हो सकते हैं या फिर किसी बिल्डिंग वगैरह मशीनरी के केस में होते हैं। तो ये असेट होते हैं, ये कितनी नेट वर्थ है किसी कंपनी की। तो ये भी दो तरह के होते हैं, फिक्स्ड असेट यानी कि नॉन करेंट असेट, ये मोर देन वन ईयर के लिए होते हैं। The asset which gives long term benefit देते हैं उनको हम बोलते हैं फिक्स्ड असेट, ठीक है। ऐसे असेट जो कि लॉन्ग टर्म बेनिफिट देते हैं किसी भी बिजनेस को, जैसे लैंड हो गया, बिल्डिंग हो गई, प्लांट या मशीनरी हो गए। फिर आता है करंट असेट। करंट असेट क्या होते हैं? Asset which remain in business only for short time, यानी कि वन ईयर के लिए होंगे या उससे कम, and can be converted into cash very easily, okay. जैसे कि कैश हो गया in hand, cash at bank, stock हो गया, बिल रिसीवेबल एक्सेट्रा। अब देखते हैं हम नेटवर्थ, कैपिटल और ऑनर इक्विटी क्या होती है। The amount invested in business by the share holder, यानी कि जो शेयर होल्डर है उतने उनने शेयर को खरीदने के लिए कितना अमाउंट इन्वेस्ट किया है बिजनेस में, उसको हम बोलते हैं कैपिटल, ओके। और ये क्या होता है? ये एक्सेस असेट होता है ओवर लाइबिलिटीज़, यानी कि जो असेट होगा वो लाइबिलिटीज से ज़्यादा होगा। तो नेटवर्थ क्या होगी है? कैपिटल की कितना कैपिटल है और रिजर्व कितना है किसी कंपनी का। तो capital is equal to assets minus liabilities is equal to capital. Capital जो बचता है, लाइबिलिटीज यानी कि लोन को असेट्स में से माइनस करने के बाद जो, जो अमाउंट बचती है उसको हम बोलते हैं कैपिटल, ओके। I hope कि आपको कैपिटल भी पूरी अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अब दो इंपॉर्टेंट टर्म है, एक होता है डेप्रिसिएशन एंड एक होता है एमोर्टाइजेशन। सो डेप्रिसिएशन क्या होता है? अ, किसी भी जो कोई कमोडिटी होती है या फिर कोई मशीन होती है, उसकी जो वैल्यू होती है समय के साथ वो घटती जाती है। जैसे कि आपने कोई मशीन है या फिर ट्रैक्टर हुए है वो ख़रीदा, तो वो आपने ख़रीदा दो लाख रुपए में, ठीक है, या फिर दस लाख रुपए में, तो वो सम, आपने पाँच साल बाद आपको उसे बेचना है तो फिर वो कम में बिकेगा, यानी कि पाँच लाख में बिकेगा। तो फिर ये जो पाँच लाख की जो वैल्यू कम हुई है इसी को ही हम क्या बोलेंगे? डेप्रिसिएशन। तो ये मशीनरीज के केस में होता है क्योंकि समय के साथ उनकी जो वैल्यू है वो घटती है। एक होता है एमोर्टाइजेशन। अब ये एमोर्टाइजेशन जो इंटेंजिबल असेट्स होते हैं ना उनके केस में होता है। जो इंटेंजिबल असेट्स है ना उनके समय के साथ यदि वैल्यू कम हो उसको हम बोलते हैं एमोर्टाइजेशन, ओके।